जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज हमारी HP POLICE DAILY MIX GK की क्लास 20 रहने वाली है, जिसमें हम टॉप 15 प्लस क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के साथ साथ जितने भी हिमाचल के एग्ज़ाम रहने वाले हैं, चाहे वो आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का हो या फिर पटवारी का एग्ज़ाम हो या फिर आपका पंचायत सेक्रेटरी का एग्ज़ाम हो, उसके लिए आपके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि सभी हिमाचल के एग्ज़ाम में एच पी जी के आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट रहता है। सो क्लास 19 तक अभी तक हमने वीडियो जो है वो अपलोड कर दी है। ये आपकी लास्ट क्लास रहेगी क्लास 20। इसके बाद जो है आपकी एक नई सीरीज़ जो है वो एच पी पुलिस के रिलेटेड मैं लेके आऊँगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। सो वीडियो को आपने लाइक करना है और चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, भारतीय रेल का स्लोगन क्या है? तो भारतीय रेल का यहाँ पे स्लोगन बोला गया है कि भारत की जो रेल है उसका नारा क्या है। तो राष्ट्र की जीवन रेखा जो है वो भारतीय रेलवे लाइन का नारा है, वो जो है वो उसका एक स्लोगन है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और भारत के रेल मंत्री की बात करें तो पीयूष गोयल जो हैं वो वर्तमान के भारत के रेल मंत्री हैं। और हिमाचल में जो है अभी तक तीन रेलवे लाइन इम्पोर्टेंट है। आपको पता ही है कि अभी तक जितनी भी मैंने वीडियो आपके लिए मैं लेके आया हूँ उन सभी में मैंने क्वेश्चन के साथ साथ उसके दो या तीन इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको हर किसी क्वेश्चन में बताए हैं। तो इसी से ही आपकी जो क्लैरिफिकेशन है वो थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाती है। और दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपके लिए एक क्वेश्चन से जो है वो आपके लिए तीन या चार नए क्वेश्चन जो है वो निकल के आते हैं। तो भारतीय रेल का स्लोगन जो है वो राष्ट्र की जीवन रेखा को बोला जाता है। भारत की रेल को जो है वो ब्लैक ब्यूटी के नाम से भी हम जानते हैं। उसके बाद <clears throat> इसको जो है वो राष्ट्र की जीवन रेखा के नाम से जानते हैं। भारत के जो रेल मंत्री हैं उनका नाम है पीयूष गोयल। और हिमाचल में जो है वर्तमान में अभी तक तीन मुख्य रेलवे लाइन हैं और बाकी एक जो है वो बनने जा रही है नेक्स्ट जो है। तो सबसे पहले जो है वो है हमारी कालका शिमला, दूसरे नंबर पे जो आती है वो आती है पठानकोट जोगिंदर नगर, और तीसरे नंबर पे जो है वो ऊना नांगल रेलवे लाइन। ये तीनों रेलवे लाइन जो है वो बन गई हैं और अभी एक नई जो है वो बनने जा रही है जिसका नाम है बिलासपुर भानुपल्ली। सो अभी तक जो है वो हमारी पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पदार्थ तेजाब होता है? तो तेजाब जो है वो हम यहाँ पे जानते हैं H two S O four को। तेजाब जो है वो उसको किस नाम से जानते हैं? H two S O four के नाम से हम उसको जानते हैं। तो H two S O four क्या है?
हमारा सल्फ्यूरिक एसिड है। एसिड हमारा टू टाइप का होता है, पहला डाइल्यूट और दूसरा होता है कंसनट्रेटेड। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपको पता ही होगा कि डाइल्यूट और कंसनट्रेटेड में क्या डिफरेंस आता है। डाइल्यूट जो है वो एक नॉर्मल वे में हम उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो कंसनट्रेटेड है वो हमारा तेजाब की फॉर्म में यूज़ होता है, मतलब किसी भी चीज़ को जलाने के लिए वो काफ़ी यूज़ जो है वो उसका रहता है। और इसका ज़्यादातर यूज़ जो है वो आपका साइंटिफिक लेबोरेटरीज़ या फिर स्कूल के जितने प्रैक्टिकल्स या कॉलेज के प्रैक्टिकल्स उसमें इसका यूज़ किया जाता है। तो H two S O four जो है उसको सल्फ्यूरिक एसिड के नाम से भी हम जानते हैं। और एक सबसे इंपॉर्टेंट जनरल साइंस का क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि H two S O four या सल्फ्यूरिक एसिड को जो है वो किंग ऑफ केमिकल या फिर रसायनों का सम्राट, वो जो है वो इसे ही कहा जाता है। H two S O four को किंग ऑफ केमिकल या रसायनों का सम्राट भी कहा जाता है। नेक्स्ट वन है, वेदों में सबसे पुराना वेद कौन सा है? सो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका हिस्ट्री से रिलेटेड, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। सो वेदों में जो सबसे पुराना वेद है उसका नाम है ऋग्वेद। हमारे पास मुख्य रूप से जो है वो चार वेद हैं। सबसे पहला है हमारा ऋग्वेद, दूसरे नंबर पे हमारा जो आता है वो आता है सामवेद, तीसरे पे आता है हमारा अथर्ववेद और एक लास्ट वेद जो है सो, uh, मैं यहाँ पे जो है वो uh, वेदों की बात कर रहा था। तो मैंने आपको बताया कि मुख्य रूप से जो है वो चार वेद हमारे पास होते हैं।
पहला वेद जो है उसका नाम है हमारा ऋग्वेद, जो कि हमारा सबसे पुराना वेद है। दूसरे नंबर पे जो हमारे पास वेद आता है उसका नाम है यजुर्वेद। तीसरे नंबर पे जो आता है उसको बोलते हैं सामवेद और लास्ट वन जो आता है वो है हमारा अथर्व वेद। तो सबसे पहले यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपके लिए फैक्ट बता देता। सबसे पहले जो आता है वो है हमारा ऋग्वेद। सो ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना वेद है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो आता है यजुर्वेद, तो यजुर्वेद जो है वो हमारा पूजा पाठ या मंत्रों से रिलेटेड है। तीसरे नंबर पे सामवेद आता है, वो हमारा भारतीय संगीत का उसको जनक या फिर संगीतों से रिलेटेड जो वेद है वो साम सामवेद है। लास्ट वन आता है अथर्ववेद, तो अथर्ववेद जो है वो हमारा जादू टोना और बुराइयों से जो संबंधित हमारा वेद है वो हमारा अथर्ववेद है। सो और सबसे नया वेद जो है उस वो भी हमारा अथर्ववेद ही रहता है। तो इम्पोर्टेंट यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट वन आता है सिरमौर जिले के बाद अदरक उत्पादन में दूसरा सबसे आगे जिला कौन सा है? काफ़ी बार एग्ज़ाम में पूछा गया है और हिमाचल के जितने एग्ज़ाम हैं उनमें इसी टाइप के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। एच पी एस एस सी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है आपके लिए। तो सिरमौर ज़िले में जो है वो सबसे ज़्यादा अदरक उत्पादन किया जाता है और दूसरे नंबर पे जो हमारा ज़िला आता है उस ज़िले का नाम है बिलासपुर। और यहाँ पे बात करें कि सिरमौर में अदरक के साथ साथ आड़ू की फसल भी जो है वो सबसे ज़्यादा आती है, इसीलिए उसको पीच वैली के नाम से भी या फिर आड़ू की नगरी के नाम से भी उसको हम जानते हैं। लेकिन हाल ही 2021 में एक नई रिपोर्ट आई है जिसमें वो इंडिया गवर्नमेंट की थ्रू से जो है वो एक रिपोर्ट आती है कि सिरमौर ज़िले में जो है वो सबसे ज़्यादा अदरक के साथ साथ इस बार लहसुन की फसल भी सबसे अधिक हुई है। तो ये फैक्ट आपको वहाँ पे ध्यान में रखना है। नेक्स्ट वन है फोजल और सरदारी किस नदी की सहायक नदियाँ हैं? तो फोजल और सरदारी जो हैं ये ब्यास नदी की सहायक नदियाँ हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यूनिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि फोजल और सरदारी ना तो कभी आपने ऐसे सुनी होगी ना ऐसे आपने जस्ट उसको इमेजिन किया होगा। तो इसी टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। मुख्य रूप से हिमाचल में पांच नदियाँ बहती हैं, तो उसमें से एक जो मुख्य नदी है वो है हमारी ब्यास नदी। सबसे पहले नंबर पे आती है हमारे पास सतलुज नदी, जो कि हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है। दूसरे नंबर पे आती है चिनाब नदी, जो एरिया के हिसाब से सबसे बड़ी है। तीसरे नंबर पे आती है ब्यास नदी और चौथे नंबर पे जो आती है उसका नाम है हमारा यमुना नदी।
और जो लास्ट हमारी मुख्य नदी है उसका नाम है रावी नदी, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट चंबा से जो है वो बहती है। नेक्स्ट वन है, किस ज़िले में भेड़ बकरियों की सबसे अधिक जनसंख्या है? तो ऐसा हिमाचल का कौन सा ज़िला है जहाँ पे सबसे ज़्यादा भेड़ बकरियाँ पाई जाती हैं? तो उस ज़िले का नाम है डिस्ट्रिक्ट चंबा। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश में पहली बार आलू की फसल कब बोई गई थी? तो हिमाचल में जो पहली बार आलू की फसल लगाई गई थी वो लगाई गई थी शिमला में, और इसे लगाया गया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के किस ज़िले में धान का सर्वाधिक उत्पादन होता है? सो, सबसे ज़्यादा धान जो है ये आपके डिस्ट्रिक्ट Kangra में उत्पादित किए जाते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो भारत की खाने वाली मुख्य फसल है जिसका नाम है गेहूं या बीट उसको हम बोलते हैं, तो सबसे ज़्यादा हिमाचल में उसका उत्पादन कहाँ पे होता है? सो, इंडिया की बात करें तो गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है वो थोड़ा सा इसमें काफ़ी बार डाउट रहता है, पंजाब और यूपी का ही ज़्यादातर इसमें आंसर आता है। तो इसकी जो रिपोर्ट्स हैं वो काफ़ी हद तक हर साल इसकी नई रिपोर्ट्स आती हैं, कभी ये पंजाब यहाँ पे ज़्यादा उत्पादन करता है या फिर यूपी जो है वो सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। लेकिन हाल ही जो मैं रिपोर्ट आई है उसमें यूपी जो है वो हमारा पहले नंबर पर बना है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि गेहूं का उत्पादन हिमाचल के किस ज़िले में सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश में उत्पन्न होने वाली कुफरी ज्योति किस फसल की किस्म है? तो किस्मों से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी बार एग्ज़ाम में पूछा जाता है और Himachal Pradesh staff selection commission से जो है इस टाइप का क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट बनेगा ही बनेगा। तो कुफरी ज्योति जो एक फसल है ये है आलू की फसल। काफ़ी बार एग्ज़ाम में ये आपके लिए क्वेश्चन बना था और पटवारी का जो अभी हाल ही में एग्ज़ाम हुआ था या फिर एचआरटीसी कंडक्टर का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें सोलन गोला जो है वो पूछा गया था। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि सोलन गोला जो है वो किस फसल का नाम है। मैं आपके लिए दो या तीन फसलों के इम्पोर्टेंट नाम यहाँ पे और बता देता। अ, सबसे पहले कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति जो हैं ये दोनों की दोनों जो हैं ये हमारे आलू से रिलेटेड हैं। और आपको एक और चीज़ कमेंट बॉक्स में बतानी है कि केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र हमारा कहाँ पर स्थित है, केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है और हिमाचल में ही है ये हमारा स्थित है। ये भी मैंने आपको यहाँ पे हिंट बता दिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बन-, बनेगा। उसके बाद सबसे पहले गेहूं की बात करेंगे तो गेहूं को जो है वो कल्याण सोना या सो, अ, सोनालिका के नाम से भी इसको हम जानते हैं, ये फसलों की किस्में हैं। उसके बाद आलू जो है कुफरी ज्योति, कुफरी जीवन, कुफरी चंद्रमुखी, गिरिराज, पुखराज, अशोका, अ, जवाहर, अ, सिकंदरी, उसके बाद अप टू डेट, ये सारी जो हैं ये उसी की ही किस्में हैं। उसके बाद अदरक जो है वो भी सबसे ज़्यादा हिमाचल में होता है, तो उसको हिमगिरी या सुप्रभा के नाम से हम उसको जानते हैं। और सेब को जो है वो ब्यूटी ऑफ शिमला के नाम से हम जानते हैं। सोलन गोला जो है वो उसको टमाटर के नाम से जानते हैं, ये मैंने आपको कमेंट बॉक्स के लिए भी दिया था। और एक लास्ट जो है वो है हमारी मक्का, जिसको गंगा या फिर विजय के नाम से भी हम जानते हैं। तो आई होप आपको ये जो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो आपको इम्पोर्टेंट लगे होंगे। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के स्थान पर कौन सा, सॉरी हिमालय के स्थान पर कौन सा सागर विद्यमान था? तो सबसे पहले जो है वहाँ पे टेथिस नामक सागर जो है वो विद्यमान था। नेक्स्ट वन है, कथक कली किस राज्य का लोक नृत्य है? तो कथक कली जो है ये हमारा मुख्य रूप से आ, केरल का लोक नृत्य है। लेकिन यहाँ पे भी आपके लिए थोड़ा सा कई बार क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए बना देते हैं। तो एक है आपका कथक और एक है आपका कथकली। कथकली जो है ये आपका केरल का है, लेकिन सिंपल अगर कथक आएगा तो वो आपका उत्तर प्रदेश का है। नेक्स्ट वन है, सौर सेल बनाने में किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो सोलर सेल बनाने में किस एलिमेंट का यूज़ किया जाता है? तो वो एलिमेंट है हमारा सिलिकॉन। और सबसे ज़्यादा जो हमारी सोलर लाइटें हैं या सोलर पैनल है वहाँ पे सिलिकॉन का ही यूज़ किया जाता है। और सिलिकॉन क्या है? ये एक हमारी सेमीकंडक्टर या फिर अर्धचालक है। नेक्स्ट वन है, मनुष्य में पुनः स्थापित होने वाली दांतों की संख्या कितनी होती है? तो ह्यूमन में मुख्य रूप से आपको पता ही है कि टोटल बत्तीस दांत होते हैं, लेकिन कितने दांत दोबारा निकल के आते हैं जो कि पुनः स्थापित होते हैं, तो वो हैं हमारे बीस दांत। बीस दांत ह्यूमन के जो हैं वो नॉर्मली दोबारा निकल के नए आते हैं। नेक्स्ट वन है, जुकाम मामूली ठंड का कारण क्या रहता है? तो जुकाम या मामूली ठंड का जो कारण है वो वो हमारा रहता है विषाणु या फिर वायरस हम उसको जानते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। और मैं आपको बता दूं कि अभी हमारा जो है वो कोरोना का जो टाइम है वो पूरे इंडिया में यहाँ पे चला है। सो वैक्स वैक्सीन जो है वो आपको लगानी है और साथ में आपको अपनी तरफ से जो है वो हंड्रेड परसेंट सेफ्टी अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए जो है वो ख़ास ध्यान में रखनी है। सो नेक्स्ट वन है, इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का। तो इंडिया गेट जो है ये हमारा स्थित है नई दिल्ली में, और गेटवे ऑफ इंडिया की बात करें तो वो हमारा स्थित है मुंबई में। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लास्ट वीडियो हमारी HP police daily mix GK की आपके लिए रहेगी। सो आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें, आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ और टेलीग्राम ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। सामने आपके पास जो एक नंबर फ्लैश हो रहा है nine eight one seven two six nine zero five three, इसके ऊपर आप मैसेज करके हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। आप हमें यूट्यूब के ऊपर ज़रूर फॉलो करें, इसमें आपकी Army की जो क्लासेस हैं वो डेली हमारी चली हैं।
सो आप अगर उनसे नोट्स बनाते हैं तो आपके लिए वो ज़्यादातर फ़ायदेमंद रहने वाले हैं, क्योंकि हमारा Army का एग्ज़ाम जो है वो जुलाई में आने वाला है और साथ में आपके जितने भी इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम रहते हैं, चाहे वो आपके स्टेट के हैं या सेंटर के एग्ज़ाम हैं, उनसे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट डाटा है, मटेरियल है, वो आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम में फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है, जिसमें एच पी जी के नोट्स, इंडिया जी के नोट्स, साथ में आपके reasoning, math, English, current affair और साथ में आपको जॉब अलर्ट भी उसमें free of cost day to day के अकॉर्डिंग आपको भेजा जाता है। सो व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आपको जुड़ना है, या नहीं तो आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मिलेंगे एक नए सेशन के साथ। सो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।